बाउजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें बेटगाइट पीपोल्स वोइस और पेल आइकन दबाए प्रफरेंशमन नुर्थराम लोड़ी और आप देखरें हैं मैं यूटूब चेराल बेटगाइट पीपोल्स वोइस को कभी मुस्लिम समाज के बाउजन समाज पार्टी में बहुत बड़े कद्दावर नेता हुआ कर देती लेकिन पिछले विदान सबाचुनाओं के दरण उन्होंने बसपा सुप्रेमो मायावती पर पेसे लेकर टिकट बार्टने सहीथ कहीं आरोप लगाते हैं उन्होंने पार् मायाय महावती ने बड़ादा उत्रप्रदी दिकिन पर देख्व क्यों समधाय का दावत नेता और बहुजन समाज पार्टी के पूरवराजरस सहीवास संसद रहे लेकिन इस बार उन्हों उत्रप्रदेश का प्रदेश अद्रक्स इसलिए बनाया गया उसके दो कारण बताया जा रहे है एक कारण यह है कि जम्मु कस्मीर के मुस्लिम समाज को बहुजन समाज पार्टी से चोड़ने के लिए बस्पा सुप्रिमो मायावति ने ये दाव खेल है और इस वज़ज़ से बहुजन समाज पार्टी ये कोशिस कर रही है कि वहां का जो समुदा है वह बहुजन समाज पार्टी के साथ किसी भी तरीके से आ जाए यानि कि वहां पर भी अगर दलीत मुस्लिम और बुदिश्ट का एक अच्छा का सा कुमिनिशन बेटता है तो जिन चेतरों के अंदर बहुजन समाज पार्टी से मुस्लिम समुदाय दूर हो रहा है उनको किसी भी तरीके से वापस खेश लिया जाए आपको उता दें कि फिसले विदान सभा के आम चुराओं के अंदर बहुजन समाज पार्टी के तरब से मुस्लिम समुदाय को सबसे ज्यादा टिकेट दिये गए थे कई लोगों ने तो इसे भी हार का कारण ही बताया था लेकिन उसके बावज़ूद भी आपको तर्य बस्पास उप्रमायावती ने सो से भी ज्यादा मुस्लिमों को टिकेट दी थी विदान सभा के आम चुराओं में और इस वक्त भी बहुज पिश्टी दलित और मुस्लिमों का जमो कश्मीर बनाया जाए यानि बस्पास उप्रमायावती यह चाहती है कि जमो कश्मीर के अंदर भी पार्टे किसी तरीके से स्टेंड आप हो जाए पार्टे खड़ी हो जाए इसके लिए वहाँ पर उन्हें पता है कि मुश्लिम झाल के तरीके स्टाब नहें पता है कि मुश्लिम स्टाब और मुश्लिम का जाए भी हो मुश्लिम जाता है कि मुश्लिमाया जाए यह जाए विए नहें चाहती है